हतियार बंद बेखोफ बदमाशों ने बिहार के दरभंगा में डमरू सेट जुएलर्स को निशाना बनाया है बदमाश करीब आठ करोड रुपए के सोने के आभूशन वह कैश लूट कर फरार हो गए है आपको बता दें कि इधर पटना में मुख्यमंत्री नितिश कुमार ने कानून विवस्था को लेकर समिक्षा बैठक शुरू की उधर बैठक शुरू होने के आधे घंटे पहले अपराधियों ने दरभंगा में आठ करोड की लूट की घटना को अंजाम दे दिया अपराधियों की संक्या आठ से दस के बीच थी सभी बाइक से आये थे लूट पार्ट की घटना को अंजाम देने के बाद अपराधी दुकान के मालिक सुनी लाट पर फाइरिंग करते हुए भाग निकले वे इस फाइरिंग में बाल बाल बच गए सस्पी बाबुराम ने घटना सल का मुआयना किया पुलिस की जाच चल रही है यह दर्भंगा शहर में लूट की अब तक की सबसे बड़ी घटना है इससे पहले 28 नवंबर को भी मुख्यमंत्री निदिश कुमार ने कानून विवस्था को लेकर समिक्षा बैठक की थी बैठक के कुछ घंटे बाद ही राज़ानी पटना के अती व्यस्त इलाके चिरया टांट पुल के ओटो में जा रही एक महिला की उसके पती के सामने गोली मार कर हत्या कर दी गई थी उसका सारा सामान भी लूट लिया गया था बताते चले कि दरभंगा में हुई आट करोड की लूट में दुकान के सिसी टीवी फटेज में अपरादियों के भागने की तस्वीर कैद हुई है फटेज में अपरादियों गहने लूट कर भाग रहे हैं उसे देखकर लगता है कि वे पूरी प्लानिंग के साथ गहने लूटने के लिए आए थे पुलिस के आला धिकारी मामले की चान बीन कर रहे है बताया जाता है कि अपराधियों ने लूट के दोरान 25 से 30 राउंड फाइरिंग भी की CCTV फुटेज में दिख रहा है कि फाइरिंग के बाद अपराधी बैग लेकर निकल रहे हैं इस दोरान वे लगातार फाइरिंग कर रहे हैं स्थानिय लोगों का कहना है कि जहां पर लूट की वारधात हुई वहां से 200 मीटर की दूरी पर पुलिस की गाड़ी हमेशा खड़ी रहती है लेकिन लूट के 25 मिनट बाद पुलिस वहां पहुंची दर्भंगा के SSP बाबुराम का कहना है कि इस बात की जाच की जाएगी कि पुलिस वहां मौजूद थी या नहीं जाच में अगर पुलिस की लापरवाही सामने आई तो लापरवाही पुलिस कर्मियों पर कारिवाही की जाएगी ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक कर हमारी चैनल को लाइग, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल की बांकेट एंटर्प्राइब